देशबर में प्रसिद्ध है तो दूसरी ओर हमारे मालवा की माट्टी की तासिर है नए पकवान खिलाना और उसके स्वाथ से प्रपु पुरस्कूरूत करना जत्रा की परंपरा रही है प्रति दिन तीन पुरस्कार दिये जाते हैं और दार कालिया मजाना चाहिए स्री मति निश्या पाटिल ने गरम सकली का सौन लगाया था अने इंदोर मदे आल्यान अंतर मला असा कदिस वाटत नहीं कि में महाराफ्टर चा भाहर आलो है या ठिकान चा मराठी भाशे लोकान ना भेटल्यान अंतर गरम जे इंदोर मदे आल्यान अंतर इतले पोहान चा स्वादस वेगाया और पोहा जिले भी खाले शिवे ते चैनी पड़त ने आले तसक इंदोर मदे आल्यान अंतर जो कुणाला भेटलो कि मा नाई भेटलो पन सराफा आले चपपन भोगला नकित जातो मैं मराठी सोशल ग्रूप को और जत्रा को बहुत-बहुत बधाई देना चाहता हूँ एकत्री करण भी यहां होता है साथी में हमारी जो संस्कृती है महराश्ट की संस्कृती उसको जीवित रखने का उसको पदर्शित करने का एक कारे भी यहां होता है और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे जीवन का अभिन अंग जो हमारी खाद्य संस्कृती है और जो महराश्ट के प्रदार्थ अन्य था शायद यहां खाने को न मिले या उतने बड़े पैमाने पर उपलब्द नो हो ऐसे सारे के सारे प्रदार्थ यहां पर उपलब्द कराये जाते हैं जिसके करण सभी लोगों को नई नई चीजे चखने का एक आनंद मिलता है और अपने पूरे परिवार के साथ सभी लोग यह आनंद ले सकते हैं मैं देवेंद्र का यहां पर स्वागत भी करती हूँ और आज इसलिए वास्तों में यहां बुलाया भी था आपको कि महराष्ट्र के बाहर महराष्ट्र की संस्कृति का जतन किस तरीके से यहां के लोग कर रहे हैं और केवल इतना ही नहीं वो जतन करते हुए केवल महराष्ट्र यह लोग नहीं तो सभी लोगों को एक साथ कैसे जोड़ के रखा है यह एक छित्र जत्रा में अगर हम आते हैं तो जत्रा में देखने के लिए मिलता है जत्रा में खारी हो मितलब आप भी हैं अपन में यही लगव भी है एक तो अपन इंदोरी एसी भूके और उपर से यहां खाने के एक स्ज़क आइटम भी है जन्नाड आइटम जत्रा यानि मेला मेला यानि मिलन मिलन उन लोगों का जो अपनी संस्कृती से अपने संस्कारों से शिद्दत से महबत करते हैं एक छोटा प्रयास जत्रा का जिसमें कोशिश थी कि दशेरे और दिवाली के बीच लोगों को जोडा जाए लोगों को खरीदारी का आउसर दिया जाए उनको संस्कृती दिखाई जाए और साथी साथ उनको खान पान के जो हमारे संस्कार है उससे परिचित कराया जाए मूलतव मराठी संस्कृती से उपजी ये जत्रा मालवा शेत्र का एक अभिन्य हिस्सा बन चुकी है और इसकी ख्याती तो पुरे हिंदुस्तान में फैल चुकी है जिस सरीके से लोग यहाँ पर एक बिल्कुल घर की तरह बैठते हैं दर्यों पर बैठकर जमीन पर बैठकर खाते हैं लावनिनत्ते का आनंद लेते हैं निश्चित तोर पर यह हमारे संस्क्रती का एक बहतरीन आईना है बहतरीन नमूना है